हाय ऑल, मैं हूँ Reetika और आज बनाते हैं हम लोग पनीर। और कोई ये नॉर्मल पनीर नहीं बनाने वाले हैं, आज हम लोग बनाएंगे शाही पनीर, वो भी बहुत कम टाइम में। कि आपके घर कोई स्पेशल गेस्ट आया, आपको कुछ जल्दी से अच्छा बना के खिलाना है तो आप ये पनीर ज़रूर ट्राई करिएगा। तो ये शाही पनीर जो आज हम बनाने वाले हैं ये बहुत ही जल्दी बनने वाला है, आपका बिल्कुल टाइम नहीं ले, लेने वाला है। तो आप अपने गेस्ट के साथ अच्छा टाइम भी स्पेंड कर सकते हैं, बात भी कर सकते हैं और उनको अच्छा अच्छा खाना भी खिला सकते हैं। और एक बात, अगर आप उनको पता नहीं है कि ये खाना घर पे बना है और आप बताएंगे नहीं तो उनको लगेगा खाना भी बाहर से आया हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रोसेस। और ये रेसिपी मैंने सीखा है अपनी बुआ से। तो हमने ले लिया है प्याज, लहसुन जो कि मैंने पहले से ही छिल के और कट करके रख लिया है, और ये ले लिया है टमाटर। तो बेसिकली आपको टमाटर का प्याज का क्वांटिटी टमाटर से हाफ रखना है और शेप का यहाँ कुछ मैटर नहीं करता, आप कैसे भी कुछ भी कट कर सकते हैं। और हमने ये ले लिया है कसूरी मेथी, कश्मीरी मिर्च, इलायची और कुछ लौंग। और ये ले लिया है हमने दही। इसको बहुत अच्छे से फेंट लेंगे और बहुत खट्टी दही मत लीजिएगा, नॉर्मल दही लीजिएगा। और ये ले लिया हमने पनीर, ऑब्वियसली पनीर तो लेना ही पड़ेगा, पनीर बनाने जा रहे हैं। तो ये हमारा सब कुछ हो गया कि प्याज, टमाटर, लहसुन, दही सब कुछ हमने ले लिया है जो जो हमें शाही पनीर में चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रोसेस अब शाही पनीर बनाने का। तो कढ़ाई में मैंने तेल ले लिया है, तेल को गर्म होने देते हैं। जब तक तेल गर्म हो रहा है तब तक इलायची और लौंग को हम खल में कूट लेते हैं। ये देखिए हमने ले लिया है लौंग और इलायची और इसको ऐसे हम लोग कूट लेंगे और दही को अच्छे से यहाँ पे फेंट लेंगे। तो चलिए देखते हैं तेल, तेल भी गर्म हो चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर और सॉरी प्याज और लहसुन। ये देखिए मैं प्याज लहसुन ऐड कर दे रही हूँ इसमें और इसको फ्राई कर लेंगे बहुत अच्छे से। हालांकि हमें नहीं फ्राई करना है, बस हाफ कुक कर देना है इसको। और इस टाइम पे मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा तेल ज़्यादा हो गया है तो मैं थोड़ा सा तेल देखिए मैंने निकाल लिया इसमें से, वो दूसरे कंटेनर में रख दिया। और प्याज भी हमारा ऑलमोस्ट फ्राई हो चुका है, तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर। चलिए तो अब ऐड कर देते हैं इसमें टमाटर, उसको थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे टमाटर को भी। ये देखिए टमाटर हमने इसमें कढ़ाई में डाल दिया और इसको अब अच्छे से चला लेंगे। और अब इसमें हम ऐड कर दे रहे हैं कसूरी मेथी, कश्मीरी मिर्च और फिर हम इसको अच्छे से चला लेंगे, सबको मिला लेंगे। और इलायची और लौंग का जो हमने कूट के रखा हुआ था वो भी इस टाइम पे इसमें ऐड कर लेंगे। और अपने स्वाद के अनुसार आप इसमें नमक ऐड कर दीजिए, आप इसमें नमक डाल दीजिए। और आप लाल मिर्च पाउडर जो तीखा वाला होता है, कश्मीरी मिर्च नहीं, वो तीखा वाला लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। जनरली शाही पनीर में हरी मिर्च नहीं डलती है, बट मेरे पास नहीं है तीखा वाला लाल मिर्च, तो मैं उसको स्किप कर स्किप कर रही हूँ। और और अब ऐड कर दीजिए कर दीजिए इसमें चीनी और खूब अच्छे से सबको मिला लीजिए। इस मैं अदरक स्टार्टिंग में लेना भूल गई थी, वरना आप लहसुन प्याज के साथ अदरक भी डाल सकते हैं। तो मैं इस टाइम पे अदरक इसमें थोड़ा सा घिस के डाल दे रही हूँ। तो ये मैंने घिस लिया अदरक, तो आप इसमें अदरक भी डाल दीजिएगा और अच्छे से मिला लीजिएगा। और अब इसमें मैं मैं ऐड कर दी हूँ कुछ हरी मिर्च, क्योंकि मेरे पास लाल मिर्च पाउडर नहीं है, और सबको अच्छे से मिक्स कर लूँगी, खूब अच्छे से मैं फ्राई कर लूँगी। अब ये ऑलमोस्ट फ्राई हो चुका है और मैं अब गैस को बंद करके इसको ठंडा कर लूँगी। ये देखिए ऑलमोस्ट ये फ्राई हो चुका है, पूरा पकाना नहीं है इसको। अब मैं गैस को बंद कर दे रही हूँ और इसको ठंडा कर लेंगे। अब इसको मैं एक मिक्सर में ले लूँगी और एक अच्छा सा इसका पूरा फाइन पेस्ट बना लूँगी। ये देखिए ठंडा होने के बाद आप इसको पीस लीजिए अच्छे से। पेस्ट बन गया और मैंने कढ़ाई को फिर से गर्म करके और पेस्ट को कढ़ाई में ले लिया है। अब इसको हल्का सा ऐसे अच्छे से मिलाऊँगी ताकि तेल छोड़े और ये कढ़ाई में चिपके ना, क्योंकि एक्स्ट्रा और ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं है। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे दही, और दही ऐड करने के बाद फिर खूब अच्छे से मिला लेंगे। तकरीबन चार से पाँच स्पून मैंने इसमें दही ऐड करा है और दही ऐड करके आप फिर से इसको अच्छे से मिला लीजिए। और मैंने इसमें ऐड किया थोड़ा सा मलाई, और मलाई के साथ ही थोड़ा सा इसमें मिल्क भी है मैंने ऐड कर दिया। और थोड़ा सा बचा के, जब ये आप दही और मलाई ऐड करते हैं तो थोड़ा सा बचा के इसको चलाइएगा। ये देखिए कुछ इस तरीके से बुलबुले निकलते हैं इसमें से, जो कि ऊपर आने का बहुत ज़्यादा डर रहता है। तो आप इस तरीके से खूब अच्छे से मिला लीजिए। मुझे कस, मुझे कलर थोड़ा कम अच्छा लग रहा है तो मैं इस पॉइंट पे थोड़ा सा इसमें कश्मीरी मिर्च और डाल रही हूँ कलर के लिए। ग्रेवी अब ऑलमोस्ट पक चुका है और इसमें डाल देते हैं पनीर और अच्छे से कर लेते हैं इसको मिक्स। और ये देखिए शाही पनीर बनके रेडी है सर्व करने के लिए। और अब ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करिए और हमें बताइए कैसा लगा आपको ये रेसिपी। गाइज़ अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.